नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। इस वीडियो में हम kurte ki cutting करने जा रहे हैं जो जेंट्स कुर्ता होता है उसकी। तो इसकी नाप हम सबसे पहले आपको बता देते हैं। तो लंबाई है इसकी चवालीस, सैंतीस सीना है इसका, साढ़े दस सामना है। अगर सामना नहीं भी नापा है तब भी हम लूजिंग बता देंगे किस तरीके से आपको रखना है। और चौंतीस कमर है और अड़तीस हिप है, साढ़े अड़तीस हिप। अगर कमर और हिप नहीं नापी है तब भी मैं आपको तरीका बताऊंगा जिससे जो है आप सीख जाएंगे। तेईस इसका घेर है और घेर का भी मैं आपको बता दूंगा जिससे जो है अगर आपने नहीं नापा है तो आप रख सकते हैं। चौबीस आस्तीन की लंबाई है, उसकी आस्तीन की जो मोरी है वो है दस और साढ़े सत्रह तीरा है और साढ़े पंद्रह इसका कॉलर है, यानी कि गला पट्टी। ओके, तो इतनी नाप हमारी हो गई है। तो अब इसको हम हटा देते हैं। ये जो कपड़ा है कुर्ते का वो तीन मीटर है। ओके, तो फोल्ड के लिए जो है ये हमने यहाँ पर सवा तेरह रख दिया और इधर साइड में भी आपको बिल्कुल कपड़े को सीधा कर लेना है। सबसे पहले अब हम कपड़े को सीधा करेंगे। ऊपर का हिस्सा जो है इसको हमको सीधा करना है। डबल है, देखिए ये हमने डबल कर लिया है इस तरीके से। और उसके बाद हम सीधा करेंगे। लंबाई है इसकी चवालीस, तो यहाँ से हम रखेंगे सीधे पैंतालीस इंच। देखिए आधा इंच हमारा नीचे फोल्ड हो जाएगा, आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाएगा। तो एक इंच हमको बढ़ती रखना है, यानी कि चवालीस लंबाई तो पैंतालीस रखा, अगर बयालीस लंबाई है तो तैंतालीस रख दें। इस तरीके से आपको रख देना है। अब चेस्ट है इसका सैंतीस, तो सैंतीस के जो चौथियाई हुए हैं, चौथा भाग इसका, तो वो हुआ है सवा नौ, सवा नौ हमको रख देना है इस तरीके से। उसके बाद जो है यहाँ पर भी सवा नौ आपको रख देना है, चेस्ट का चौथा भाग। इस तरीके से रखने के बाद तो सबसे पहले हम निशान लगा लेते हैं इस तरीके से, इसको सीधा करेंगे। अब इसका जो, अब जिसका सामना है वो है इसका साढ़े दस, तो साढ़े दस तैयार है तो हम रखेंगे यहाँ पर ग्यारह, क्योंकि आधा इंच हमारा दबाव चला जाएगा। साढ़े दस ये आया और इसमें आधा इंच का मार्जिन, तो ये ग्यारह रख दिया। अब यहाँ पर देखिए लूजिंग कितनी छुटी है, लूजिंग छुटी है डेढ़ इंच एक सूत, तो ये फिटिंग में है हल्की सी। ओके, लेकिन अगर किसी का नॉर्मल फिटिंग में रखना चाहते हैं आप कि मतलब फिटिंग में नहीं है कुर्ता, नॉर्मल है फिटिंग, तो आप सीधे सीधे दो इंच आपको लूजिंग रख देना है, यानी कि जितना चेस्ट हो उसकी चौथाई रख दें, उसके बाद प्लस उसमें दो इंच लूजिंग छोड़ दें। ओके, तो इसका आपको ध्यान रखना है। लेकिन थोड़ा सा हल्का फिटिंग में है तो पौने दो इंच की लूजिंग आप छोड़ सकते हैं। थोड़ा सा और ज़्यादा है तो आप सामना भी नाप सकते हैं उसका, जैसा कि हमने नाप लिया था। अब उसका इधर साइड में आते हैं, जो घेर है हमारा वो है तेईस, तो तेईस के जो आधे हुए हैं वो हुए हैं साढ़े ग्यारह, और इसमें हम आधा इंच का मार्जिन रख देते हैं।
अब तीरा है इसका साढ़े सत्रह, तो साढ़े सत्रह के जो आधे हुए हैं वो हुए हैं पौने नौ। तो पौने नौ इस तरीके से आपको रखना है, प्लस इसमें आधा इंच मार्जिन छोड़ देना है। तो ये हमारा तीरा हो गया सवा नौ यहाँ पर, ओके। उसके बाद हम क्या करेंगे, पौने दो इंच की कंधी गिराएंगे। आप चाहें तो इसको दो इंच भी गिरा सकते हैं, लेकिन हम पौने दो ही गिराते हैं। अब ये कॉलर है साढ़े पंद्रह, साढ़े पंद्रह का छठा भाग हमको रखना होता है ताकि हमारा हाला बढ़े नहीं। वैसे तो पाँचवा भाग रखना होता है शर्ट में, लेकिन इसमें कुर्ते में क्या है, हम छठा भाग रखेंगे। तो यानी कि साढ़े पंद्रह है तो यहाँ पर तो पौने तीन इंच इधर साइड में और इधर साइड में पौने तीन इंच, ओके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से पौन इंच हमने अंदर साइड में निशान लगा लिया। उसके बाद यहाँ से ये वाला हिस्सा जो है ऐसे करके रख के और ऐसे इस तरीके से निशान लगा दिया, ओके। और उसके बाद हमको ये गुलाई दे देनी है। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक लेके कंधी हम क्रॉस करेंगे। तो इतना हमारा काम हो गया कंप्लीट। इसकी हम स्टिचिंग भी करेंगे, सीरीज भी चलाएंगे और पूरा देखिएगा, इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ से हम कमर का निशान लगाते हैं, तो कमर का निशान आप 16 इंच पे यहाँ से लगा सकते हैं। अब देखिए 16 इंच पे लगा सकते हैं, साढ़े पंद्रह पर भी लगा सकते हैं। अब देखिए ये 16 इंच है। अब ये एक तरीका और भी है, यहाँ पर यहाँ से आप अगर किसी का बड़ा कुर्ता है तो यहाँ से आप पौने सात इंच की भी निशान लगा सकते हैं, जैसा कि ये पौने सात है तो इधर साइड में आप पौने सात का निशान इस तरीके से लगा सकते हैं और वहाँ पर आपकी कमर बन जाएगी। और इसका एक और फ़ायदा है, पौने सात इंच का ये निशान लगाया और उसके बाद तुरंत ही हमने साढ़े छः इंच का मुंह का निशान लगा दिया, जो पाकेटें लगेंगी ना साइड में, तो उसका हमने निशान लगा दिया यहाँ पर साढ़े छः इंच पे। ये लगाने के बाद जो है हमको डेढ़ इंच जो है एक और निशान लगा देना है, क्योंकि इतनी हमारी पाकिट हो गई। उसके बाद मुंह बंद होगा यहाँ पर, उसके बाद हमारे चाक खुलेंगे। तो चाक देखिए हमारे अपने आप ही आ जाएंगे। तो चाक यहाँ पर आ रहे हैं और आधा इंच हमारे फोल्ड होंगे, तो लगभग सवा बीस इंच के हमारे चाक आ जाएंगे इस तरीके से। अब जितनी ज़्यादा जिसकी लंबाई होगी कुर्ते की उतनी ही ज़्यादा चाक होंगे, और लंबाई जिसकी कम होगी तो उसके उतने ही चाक कम खुलेंगे। लेकिन कमर हमको उतनी ही बनाना होती है जितनी जहाँ पर बनती है। तो यहाँ पर अब हम कमर का निशान लगा लेते हैं। अगर आपने अगर आपने नाप नहीं ली है तो कोई दिक्कत नहीं, वो भी मैं आपको बता दूंगा कैसे आपको लगाना है। तो कमर है उसका चौंतीस, तो चौंतीस का जो चौथा हिस्सा हुआ है साढ़े आठ, अब हमने लूजिंग इसमें कितनी दी थी, डेढ़ इंच एक सूत। तो इस तरीके से हम डेढ़ इंच एक सूत की यहाँ पर निशान लगा सकते हैं। तो ये हो गया काम हमारा। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे इसके बीचों बीच में। तो अड़तीस हिप है, तो अड़तीस का जो चौथा भाग हुआ है साढ़े नौ, तो यहाँ पर लगाना है और उसके बाद वहीं हमको लूजिंग रख देना है डेढ़ इंच एक सूत। तो जैसी मतलब फिटिंग हो उसी हिसाब से आपको रखना है। दो अगर चेस्ट में दो इंच की लूजिंग छोड़ रहे हैं तो हर जगह आपको दो दो इंच की छोड़ना होगी। तो देखिए हमारी कमर इस तरीके से बन गई। तो यहाँ पर हम ऐसे करके इसको, जैसे कि यहाँ से ये निशान हो गया और ऐसे करके, और उसके बाद यहाँ तक का आ गए। अब यहाँ से और यहाँ तक का हमको ऐसे करके निशान लगा लेना है चाक का। ये हमारा कुर्ता का हो गया। अब देखिए मैं आपको यहाँ पर सीधा सीधा निशान लगा के भी दिखा देता हूँ। और ये है हमारा पाकिट का मुंह, समझ गए ना, ये हमारा पाकिट का मुंह यहाँ पर। अब मैं आपको बताऊं, अगर आपने कमर नहीं नापी है, किसी की हिप वगैरह नहीं नापी है, तो आप कैसे लगाएंगे। जिसका किसी का मान लीजिए छत्तीस सीना है तो हिप जो है वो आपको डेढ़ से दो इंच बढ़ती रखना होती है, तो बिल्कुल फिक्स आती है कमर, मतलब चेस्ट से हिप जो है वो डेढ़ से दो इंच बढ़ती रहती है। तो जैसे कि सैंतीस सीना है, देखिए उसकी हिप जो है वो है साढ़े अड़तीस, तो यहाँ पर आप साढ़े अड़तीस का निशान लगा सकते हैं और उसके बाद जितनी भी लूजिंग है उतनी लूजिंग छोड़ सकते हैं। किसी का छत्तीस सीना है तो उसकी जो हिप है वो होगी साढ़े सैंतीस या फिर अड़तीस, इससे ज़्यादा नहीं होगी। जितनी भी हिप हो उसका चौथाई भाग रख के और उसमें लूजिंग दो इंच की जितनी भी छोड़ रहे हैं उतनी छोड़ देंगे और उसके बाद यहाँ पर का आपको निशान आ जाएगा और उसके बाद आप गुलाई दे सकते हैं यहाँ। बाकी आपको फंटी से इस तरीके से सेव कर देना है। इस तरीके से आप निशान लगा सकते हैं। तो अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। ये कुर्ते का जो हाला है वो हल्का सा गुलाई में रहता है। ये देखिए गोल है तो गोल में रहता है, क्योंकि इसकी पट्टी जो है वो गोल लगती है इसलिए।
तो ये हमने कटिंग कर दी सामने की। अब हम बैक की कट करते हैं। बैक हमारा बहुत सिंपल तरीके से कटिंग होती है। तो इस तरीके से अब हम इसको बिछा लेते हैं और इसको थोड़ा सा नीचे बढ़ाएंगे कि हमको ऊपर जो है इसको, इसमें तीरा नहीं होता है ना। तो तीरा हमारा साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह के आधे हुए हैं पौने नौ, प्लस इसमें आधा इंच का मार्जिन हो गया ये। तो ये आ गया हमारा सवा नौ। तो पौने तीन इंच यहाँ पर हम छोड़ेंगे और पौने तीन इंच ये रहा। उसके बाद सीधा मार्किंग कर लेंगे। ये सवा नौ का निशान हमने लगा दिया। उसके बाद ये चीज़ जो हमने कितनी रखी थी यहाँ पर पौने तीन इंच की, तो यहाँ पर की हम कितनी रखेंगे पौने तीन इंच की। उसके बाद यहाँ से हमको कितना रखना है ये पौने दो इंच हम इसको क, तो पौने दो इंच का हम निशान लगाते हैं और उसके बाद हम देखेंगे हमारा ठीक आ रहा है या नहीं आ रहा है, या फिर और गहरा करना है। उसके बाद इस तरीके से हमको निशान लगाना है फंटी से। तो यहाँ पर का हिस्सा जो है वो पौने इंच का रखेंगे और इसको हम क्रॉस कर देंगे इस तरीके से। तो बाकी सब हमको सेम टू सेम काटना होता है, बस ऊपर का हिस्सा ये इतना रखना होता है। अब हम बैक की कटिंग कर देते हैं। तो यहाँ पर हम कट का निशान लगाएंगे, एक यहाँ पर कट का निशान, एक यहाँ पर। और हाला हमने कितना रखा है पौने दो इंच का। तो एक बार हम चेक कर लेंगे। तो इतना है, बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से रखना है। तो इसको थोड़ा सा हम और बेहतर करेंगे। इस तरीके से गुलाई में, ताकि ये चीज़ हमारी और अच्छे से रहे। तो इसको जो है अब हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर अब हम बाजू कटिंग कर लेते हैं।
तो बाजू जैसा कि चौबीस है तो चौबीस और उसमें आधा इंच ऊपर का मार्जिन, तो साढ़े चौबीस यहाँ पर रख दिए हमने। अब उसके बाद जो है नीचे फोल्ड के लिए हम डेढ़ इंच छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ से हम नापेंगे सवा तीन इंच पे और उसके बाद यहाँ से सीधा, वैसे इसका सैंतीस सीना है तो उसका चौथाई आपको रख देना है, चौथा भाग, तो सवा नौ यहाँ पर आपको रख देना है। लेकिन ये थोड़ा सा फिटिंग में है तो हम यहाँ पर नौ इंच रखेंगे। उसके बाद इधर साइड में हम सीधी लाइन खींचेंगे और जो मोहरी है हमारी वो है पाँच इंच की, इसमें जो है एक इंच का हम मार्जिन दे देंगे और उसके बाद इस तरीके से निशान लगा लेंगे। और यहाँ से आपको गुलाई कर देनी है। तो अब हम ताल की cutting कर लेते हैं। तो ताल देखिए खड़े वाले हिस्से में हमने काट cutting करी है, ये सामने की तरफ रहेगा। तो ये हमारी बाजू की cutting हो गई। अब हम इसकी पाकिट निकाल लेते हैं, जो पाकिटें हैं साइड की वो निकालते हैं, उसकी भी cutting कर लेते हैं। इस तरीके से हम सीधा करेंगे पहले तो, और साढ़े इक्कीस इंच की हम लंबाई का निशान लगा लेंगे और साढ़े छः इंच चौड़ाई। ये पाकेट का निशान है। इसको इस तरीके से रखेंगे और गुलाई में आप चाहें तो इसको सीधा सीधा चौकोर भी कर सकते हैं क्रॉस में। बीच सेंटर का कुटका लगाएंगे। जो थैला है वो साढ़े छः इंच का रखेंगे और यहाँ पर एक कुटका लगाएंगे ताकि ये इस तरीके से बन जाए। ओके, तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखिए मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए ये तीन मीटर का कपड़ा है, ये तीन मीटर का पूरा कपड़ा है। अब इसमें आपको बैक सामने सारी चीज़ें निकालना है, समझ गए ना। अब इनको कैसे निकालना है वो मैं आपको बता दूं। तो देखिए जितनी भी आस्तीन हो, जैसा कि आपको आस्तीनें पहले नापना होती हैं, मान लीजिए आपकी बाईस आस्तीन है, तो यहाँ से मान लीजिए बाईस का आपने बाईस और उसका जो फोल्ड करने का जो भी मार्जिन वगैरह है, जैसे कि बाईस तो बाजू हो गई, ऊपर आधा इंच का दबाव साढ़े बाईस, डेढ़ इंच नीचे, तो चौबीस, लगभग पच्चीस इंच, साढ़े पच्चीस इंच की आपको यहाँ पर निशान कपड़ा निकाल देना इधर साइड का। क्यों निकालना होगा? क्योंकि आपको जो है वहाँ पर बाजू निकालना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद निकालना है आपको सामना। अब इसमें आपको सामने बैक देखना है, आपको कितनी लंबाई इसमें निकल सकती है सामने बैक की, क्योंकि बैक हमेशा थोड़ी सी बढ़ती रहती है सामने से। अब किसी की लंबाई मान लीजिए है इकतालीस कुर्ते की, तो कुर्ते की इकतालीस लंबाई है, तो एक इंच आपका कंधी का और नीचे का जो फोल्ड का मार्जिन है वो तो हो गया आपका बयालीस, इकतालीस यानी कि बयालीस, तो बयालीस इंच आपने ये रख दिया। ओके, उसके बाद आपको देख लेना है कि बैक आपकी बैठ रही है या नहीं बैठ रही, क्योंकि बयालीस इंच तो आपका सामना हो गया, लेकिन बैक आपको तीन इंच बढ़ती चाहिए होता है अलग से कपड़ा, तो बयालीस और तीन पैंतालीस इंच, तो उतना मार्जिन आपको देख लेना है कपड़ा आपको पैंतालीस इंच आ रहा है या नहीं आ रहा है। ना आ रहा हो तो आपको लंबाई कुर्ते की कम कर देना होती है। इस तरीके से आपको निकालना होता है, समझ गया ना। तो इस तरीके से आपको ये नाप लेना होता है पहले ही, पता चले आपने लंबाई तो बैक सामने काट दिया और बाद में आस्तीन फंस गई जाके, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस तरीके से क्या होता है, ये सीधा सीधा होता है, मतलब बैक बैठा ली, सामना मतलब सामना बैठा लिया, बैक बैठा ली, फिर आस्तीन बैठा ली, तीन मीटर कपड़े में हो जाता है। ओके, लेकिन जो है, लेकिन क्या होता है, किसी का मान लीजिए कम कपड़ा है, पौने तीन है और लंबाई आपको चाहिए ही चाहिए है, तो आप कैसे बैठा लेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ ये पौने तीन मीटर है, तो इसमें आपको क्या करना होता है, आप ऐसा करके निकालते हैं ना सामना, ऐसे करके निकालते हैं, तो जो है सामने बैक ऐसे, और इधर का जो कपड़ा होता है वो छोड़ना होता है आपको, जितना भी निकल आए ज़्यादा से ज़्यादा आपको इधर निकालना होगा कपड़ा। फिर इधर साइड में बिल्कुल किनारे से आपको थोड़ा सा किनारा छोड़ना है, बाकी जो है सब मार्जिन में ले लेना है पल्ले में सामने के।
कपड़ा बिल्कुल ख़राब नहीं करना है। तो ऐसे में आप क्या करेंगे कि आपको इधर वाला जो हिस्सा है वो आपको नीचे का रखना है, मतलब बॉटम का, का जो इधर का हिस्सा है वो आपको बॉटम का रखना है और अंदर साइड का रखना है आपको सामना। जैसे कि ये सामना ऐसा करके काटेंगे तो जो ऐसा करके गुलाई आप देंगे तो इधर का आपका कपड़ा देखिए कितना चौड़ाई यहाँ पर बढ़ गई है ना। तो इस तरीके से चौड़ाई आपकी इधर साइड में बढ़ जाती है। तो ये आपकी बाजू के लिए सबसे बेस्ट रहता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, ये हमने कटिंग कर दी सामने की, मान लीजिए, ओके, ये हमने सामने की कटिंग कर दी। अब आपके पास ये कपड़ा बचा है। अब इधर साइड में आपकी बाजू निकलेगी एक, ध्यान रखना, इधर साइड में आपकी बाजू निकलेगी, इधर साइड में ऐसे ही निकलेगी क्योंकि इधर साइड में हमारी बाजू जाएगी, तभी आप बैठा सकते हैं कम कपड़े में, वैसे नहीं बैठेगी। तो इधर साइड में ये बाजू हो गई आपकी एक, और एक बाजू आपकी निकलेगी इधर साइड में। ऐसा नहीं है आप इधर साइड में इसको इधर कर दें तो आपकी बाजू फंस जाएगी, इधर साइड में फंस सकती है, क्योंकि कपड़ा कम होगा, यहाँ से आप बैठा लेंगे तो फंस सकती है। तो ऐसे में क्या करेंगे आप, एक इधर साइड में आपको बैठा लेना है बाजू, ओके, फिर इधर साइड में आपको इस, इस कोने पे आपको रखना है और आपको बैक निकाल लेना है। बैक निकाल ली और अब आपका बचा है इधर साइड का हिस्सा। तो देखिए एक तो आपकी इधर से बाजू निकल आई है ना, उसके बाद एक आपकी इधर साइड बाजू निकल आएगी इधर साइड से। तो एक इधर से बाजू निकलेगी, एक इधर से बाजू निकलेगी, बाकी जो बीच का कपड़ा है जो आपके खर्चा वगैरह के लिए हो जाएगा। और जो इधर साइड में इतना नीचे का जो कपड़ा बचेगा, ये, ये नीचे का जो बचता है, इसमें आपको क्या निकालना है, साइड की पाकिटें निकालना है, समझ गए ना। तो ये कम कपड़े में निकाला जाता है। अगर पौने तीन मीटर हो तब भी हम इसको कुर्ते को निकाल देंगे, और ढाई मीटर है तो लंबाई आप एक बार नाप लें, जितनी जैसे हमने बताया है लंबाई आपको नाप लेना है कि बैठेगी या मन नहीं बैठेगी। तो ढाई मीटर में ज़्यादा लंबा नहीं कुर्ता बनता है, छत्तीस इंच का आपका बन जाएगा कुर्ता, इससे ज़्यादा नहीं बनेगा। छत्तीस है, चौंतीस है, पैंतीस है, इतना बनेगा, क्योंकि आधा मीटर कपड़ा कम है ना। लेकिन पौने तीन है तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। और इससे जो है ज़्यादा से ज़्यादा आपकी लंबाई कुर्ते की बैठ जाएगी। और जो है कपड़ा जो है आपका, जैसे कि इसमें देखिए कितना बचा, एक इतना इधर साइड में बचा, ये इतना इधर साइड में ये वाला देखिए बचा कपड़ा, ठीक है ना, और ये बचा कपड़ा है, इतना कपड़ा आपका फिर बचेगा नहीं बिल्कुल भी, लेकिन आपका पूरा का पूरा परफेक्ट कुर्ता बैठ जाएगा। तो इसके ऊपर कटिंग अगर आप चाहते हैं कि करें तो कमेंट करेंगे तो मैं जल्दी वीडियो इस पर भी ले आऊँगा, ओके। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जैसा कि ये हमने कटिंग करी, तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें और इसका अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।